Hello friends, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बिल्कुल नई और यूनिक सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, आपने रेस्टोरेंट में chicken tikka masala या paneer tikka masala खाया होगा या फिर अपने घरों में paneer tikka masala या chicken tikka masala बनाया होगा। आज मैं आपके साथ बिल्कुल यूनिक रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि है egg tikka masala. हाँ फ्रेंड्स, आप एक बार इस एग टिक्का मसाले को बनाकर देखिए, आप chicken और paneer का टेस्ट भी भूल जाएंगे। बहुत आसान सिंपल तरीके से इसे बनाना है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसकी ग्रेवी तैयार करनी है। इसके लिए एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल को गर्म कर लिया है और इसमें डाल लेना है दो से तीन लौंग, एक छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक जावित्री। और जैसे ही ये गर्म हो जाए, इसमें हमें दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप करके डालना है और गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करके इसे एक से दो मिनट तक फ्राई करना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज को फ्राई करते हुए दो मिनट हो चुके हैं और प्याज का कलर लाइट पिंक हो गया है, तो इसे इतना ही फ्राई करना है। और अब इसमें हमें one tablespoon ginger garlic paste डाल लेना है और इसे भी साथ में एक मिनट तक फ्राई कर लेना है। प्याज के साथ एक मिनट तक जिंजर गार्लिक पेस्ट को अच्छे से सौटे कर लेना है और अब गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देनी है और अब इसमें कुछ पाउडर मसाले डालने हैं। वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाला है, हाफ टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर डाल लेना है, वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जिससे अच्छा सा कलर आएगा, वन फोर्थ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर और वन फोर्थ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर डाली है। साथ में टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल लेना है और गैस की फ्लेम बिल्कुल लो करके एक मिनट तक इसे भूनना है, वरना मसाला नीचे से चिपक जाएगा। फ्रेंड्स, इस टाइम पे गैस की फ्लेम लो ही रखनी है। अगर फ्लेम थोड़ी भी तेज़ होगी तो मसाले जल जाएंगे और काले पड़ जाएंगे। और अब इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बिल्कुल बारीक चॉप करके डाला है। मैंने इसे चॉपर की मदद से चॉप किया है, आप हाथों की मदद से भी बारीक चॉप करके इसमें डाल सकते हैं। और अब इन मसालों में हमें पानी डालना है, पानी डाल करके कुक करना है। तो हाफ कप के करीब पानी डाल लिया है मैंने और अब इसे ढक लेना है और गैस की फ्लेम मीडियम टू लो करके इसे तीन से चार मिनट तक कुक करना है। और चलिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट हो चुके हैं, तो एक बार मैं आपको दिखाती हूँ ये मसाले कितने कुक हुए हैं। आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से थिक हो गए हैं। तो बस इसे एक बार अच्छे से चला लेना है। प्याज टमाटर अच्छे से कुक हो गए हैं, ग्रेवी ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। तो इसे हमें एक साइड रख लेना है और अब हमें हार्ड बॉयल एग लेनी है। एग को मैंने हार्ड बॉयल किया था, उसके बाद इसके छिलके निकालने के बाद इसे तीन पीस में कट करना है। ये देखिए कुछ इस तरह से इसके पीस थोड़े मोटे होंगे, तो इस तरह से भी आप कट कर सकते हैं। अपने हाथों पे रख करके एक अंडे के तीन पीस कर लेना है।
अंडे को एक साइड रख लेना है और अब हमें टिक्का मसाला तैयार करना है। इसके लिए आप एक बाउल ले लीजिए, कोई भी इस तरह का बर्तन ले लीजिए और इसमें सरसों तेल को गरम करके डालना है। सरसों तेल का ही यूज़ करना है। ये लगभग टू टेबल स्पून के करीब होगा। हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली है और हाफ टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर डाली है। वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालना है। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल लीजिए। हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर डाला है। हाफ टेबल स्पून इसमें काली मिर्च पाउडर डाली है। Half table spoon Garam Masala powder डाल लेना है। साथ में one tablespoon ginger garlic paste डाली है और अब इसमें मैंने टू टेबल स्पून के करीब दही डाली है। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें हमें डाल लेना है बेसन। तो इसमें मैंने डाला है वन टेबल स्पून बेसन और साथ में हाफ नींबू को स्क्वीज़ किया है। अब इन सारे मसालों को फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये थिक मसाला बनकर तैयार हो गया है। तो अब इसमें हमें डाल लेना है ये पीसेस कटे हुए एग और एग को फिर इसमें डालने के बाद हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है या फिर आप स्पून की मदद भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इस टिक्के मसाले को आप paneer के साथ या chicken के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमें कोट कर लेना है एग के ऊपर। तो मैंने सारे एग को इसमें डाल लिया है और डाल लेने के बाद हल्के हाथों से इसे मिला लिया है। हल्के हाथों से मिलाना है ताकि मसाले एग के ऊपर अच्छे से कोट हो जाएं और इसे 10 मिनट तक के लिए हमें रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। और अब एक फ्राई पैन लिया है मैंने और इसमें थोड़े से तेल डाले हैं और बस इसके ऊपर हमें ये जो एग का एक एक पीस है वो डाल लेना है। ये देखिए, एग के ऊपर अच्छे से कोटिंग हो गई है मसालों की। तो बस इसे डालते जाना है। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है और एक से दो मिनट के बाद इसे हमें फिर फ्लिप कर लेना है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जैसे ही एक से दो मिनट होगा एग के ऊपर अच्छा सा कलर आ जाएगा और मसाले भी पक जाएंगे। तो बस इसे हमें पलट करके दोनों साइड से अच्छे से कुक कर लेना है ताकि मसाले का कच्चापन ख़त्म हो जाए और गैस की फ्लेम मीडियम टू लो ही रखेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये egg tikka बनकर तैयार हो गया है, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही चटपटा सा। तो इसे अब हमें ग्रेवी में डालनी है। तो ये देखिए, ग्रेवी भी हमारा ऑलमोस्ट तैयार है। मैंने इसमें थोड़ा पानी और डाला था ताकि ग्रेवी और थोड़ी थिक हो और ये अच्छे से कुक हो जाए। और अब इसमें डाल लिया है हाफ टेबल स्पून Garam Masala पाउडर, फिर इसे मिला लेना है। और अब इसमें मैंने डाला है अमूल फ्रेश क्रीम, ये टू टेबल स्पून डाला है। आप इसमें घर की मलाई भी डाल सकते हैं, इससे इसका टेस्ट बिल्कुल होटल और रेस्टोरेंट जैसा हो जाएगा। जैसे आप होटलों में जाकर chicken tikka masala खाते हैं, ये बिल्कुल वैसा ही बनकर तैयार होगा। बिल्कुल परफेक्ट ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब इसमें हमें डाल लेना है एग। और ये देखिए, ये जो फ्राई किया हुआ एग था ये मैंने इसमें डाला है और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त और कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में।
ये tikka masala लगभग तैयार हो चुका है तो अब इसकी गार्निशिंग कर लेंगे अमूल फ्रेश क्रीम से और साथ में इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल लेना है, जिससे इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी। और अब इस egg tikka masala को रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने के लिए इसमें एक स्मोकी फ्लेवर देनी है। तो फॉयल पेपर रख लिया है और इसमें जलता हुआ कोयला डाल करके इसमें हम अच्छे से स्मोकी फ्लेवर दे देंगे। उसके बाद इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, जायकेदार tikka masala बनकर तैयार हो गया है। एक बार आप इसे ज़रूर बनाइए, आप chicken और paneer का टेस्ट भी भूल जाएंगे, यकीन मानिए। इस रेसिपी को बनाकर आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपका egg tikka masala कैसा बना। कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी, मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा।